नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि ईपीएफ की कैलकुलेशन आपको सैलरी पे कैसे करनी है, जो एम्प्लॉय को सैलरी मिलती है उसके ऊपर ईपीएफ की कैलकुलेशन कैसे करनी है। आप देख सकते हैं एम्प्लॉयर है मिस्टर आशीष एंड एम्प्लॉय हैं मिसेस सुमन। इन दोनों से आप मिल चुके होंगे प्रीवियस वीडियो में। तो चलिए देखते हैं how to calculate EPF in salary. Basically, the provident fund of every employee in a company comprises of two contributions, the employee's own contributions as well as the employer's contribution. तो जो सैलरी पे ईपीएफ कैलकुलेट किया जाता है उसमें कंट्रीब्यूशन जो होता है कंप्राइजेस ऑफ टू कंट्रीब्यूशंस होते हैं, जिसमें कि एम्प्लॉय का भी कंट्रीब्यूशन होता है एंड एम्प्लॉयर का भी कंट्रीब्यूशन होता है। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है वो आपको कैसे कैलकुलेट करना है, वो कैसे आप देख सकते हैं सैलरी पे। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन कैसे होता है। एक ही वीडियो में अगर बताऊंगी तो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है, इसीलिए आज के इस वीडियो में सिर्फ हम एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन देखेंगे। Employee contribution of EPF. The employee contributes 12% of his or her salary along with dearness allowances every month to the EPF account. तो जो एम्प्लॉय होता है वो कंट्रीब्यूट करता है 12% अपनी सैलरी का, अलॉन्ग विथ अगर उसको डियरनेस अलाउंसेस भी मिलता है तो। तो जो बेसिक सैलरी होती है और जो आपका डीए होता है उसको प्लस करने के बाद, टोटल करने के बाद जो 12% आता है वो होता है एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन। तो चलिए let's take an example and understand with example कि कैसे आपको कैलकुलेशन करनी है। Let's assume Suman salary is 18,000 per month. इसीलिए सुमन थोड़ी सी दुखी रहती है क्योंकि इनकी सैलरी ही इतनी कम है। तो सुमन की सैलरी है 18,000 per month. The employee contribution shall be 12% of 18,000 which comes to 2160. This amount is the employee contribution which has to be deducted every month from his or her salary. तो अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी 18,000 है तो उसका कितना कंट्रीब्यूशन होगा 18,000 का। अब वो बेसिक सैलरी है, अब सपोज कीजिए उसको डियरनेस अलाउंसेस नहीं मिलता है, फिर इसी में इंक्लूड है 18,000 में ही, तो 18,000 टोटल सैलरी होगी, इसका 12% होता है 2160। तो 2160 जो है वो है ईपीएफ कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय का। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कैसे ईपीएफ की कैलकुलेशन करनी है एम्प्लॉय की।